हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Breast Cancer होने का क्या-क्या रीज़न है। पहले मैं आपको ये बता दूं कि लोगों को ऐसा लगता है कि Breast Cancer जो है वो सिर्फ फीमेल में ही होता है, तो ऐसा नहीं है। यह cancer आपको मेल में भी देखने को मिल सकता है, पर मोस्टली जो है 90 से 95% यह फीमेल में ही आपको देखने को मिलता है। और यह भी अनुमान लगाया जा रहा है कि 2025 मतलब 2025 तक हमारे देश में Breast Cancer के अप्रॉक्स 16 लाख मतलब 16 लाख मामले आप मिलेंगे। इसमें से ज़्यादातर मामले जो है 30 से 40 उम्र की महिलाओं में देखने को मिलते हैं। और आपको ये भी देखेंगे कि ग्रामीण इलाकों की तुलना में जो है शहरों में Breast Cancer के मामले जो हैं तेज़ी से बढ़ते जा रहे हैं। देखा जाए तो केवल मामले ही नहीं बढ़ रहे हैं, बल्कि जिस उम्र में इस तरह के cancer देखे जाते हैं वो भी अब कम होते जा रहे हैं। इसका सही कारण तो अभी तक पता नहीं चला है, लेकिन शायद जो गांव में, गांव के अंदर जो है महिलाओं की फिजिकल एक्टिविटी ज़्यादा होती है, इस तुलना में देखें तो शहरों में तनावपूर्ण जीवन आपको देखने को मिलता है। अल्कोहल और स्मोकिंग की जो है यूजेज अब फीमेल में भी थोड़ा ज़्यादा बढ़ने लगी है। शहरों में आपको प्रदूषण भी आपको ज़्यादा देखने को मिलता है एज कंपेयर टू जो है विलेज। और यहाँ पे देखें ये भी आप समस्या आ रही है कि शहरों में मोटापे की समस्या थोड़ा ज़्यादा बढ़ती जा रही है, तो ये भी रीज़न है। इसके अलावा आप देखेंगे breast फीडिंग का चलन बहुत ही कम होता जा रहा है और ऐसा भी देखा गया है कि जो फीमेल रोज़ाना 30 टू 60 मिनट जो है एक्सरसाइज करती है तो उसमें Breast Cancer होने का चांस बहुत कम होता है। तो ये सब मेन रीजन है जो Breast Cancer होने का कारण है। अगले वीडियो में हम आपको बताएंगे कैसे इस Breast Cancer होने से आप बच सकते हैं। तो आपको ये medicalfact कैसा लगा, अगर अच्छा लगा है तो लाइक करें और अपने फ्रेंड के साथ भी शेयर करें। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।